आपके पास samsung galaxy s24 है, 24 सीरीज़ का कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप notification bubbles को कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं और टेक्स्ट मैसेज बबल को कैसे ऑफ कर सकते हैं। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, स्क्रॉल कर लेंगे, नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे ना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडवांस का। एडवांस पे आपको जाना है, फ्लोटिंग नोटिफिकेशंस के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। बबल का ऑप्शन है ना, तो यहाँ पे हमें ऑफ़ करना है तो ऑफ़ पे क्लिक कर देंगे। ऑफ़ कर दिया। अब यहाँ पे स्मार्ट पॉपअप व्यू है, चाहे ये बबल का ऑप्शन है, आपको ऑफ़ कर देना है, ऑफ़ करना है तो। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब रही बात टेक्स्ट मैसेज की, तो इसके लिए टेक्स्ट मैसेज आप ओपन कर लेंगे और यहाँ पे लोगो पे क्लिक कर लेंगे, मैसेज सेटिंग पे जाना है और यहाँ पे आपको बबल्स का ऑप्शन मिल जाएगा टेक्स्ट मैसेज वाला। अगर ये ऑल या फिर सेलेक्टेड है तो इसको आप नन कर लेंगे, हटाने के लिए लगाना है तो आप ऑल कर लेंगे, ठीक है, हटाना है तो नन कर लेंगे। तो दोनों पॉपअप आप बबल्स ऐसे करके टर्न ऑफ कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।